Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है आशीष जोशी और आज का लेक्चर शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमने जो है अपनी जो Fit Pharma फैमिली है उसको जो है उसका एक <clears throat> चैनल जो है टेलीग्राम में भी बनाया है, तो आप लोग जाइए और टेलीग्राम जो हमारा ज्वाइन लिंक है उसे ज्वाइन कीजिए। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, ठीक है। उसमें हम बेसिकली जो बुक्स से मैं पढ़ाता हूँ आप लोगों को वो बुक्स डाल रहा हूँ, डालूँगा। और जो अगर कोई शॉर्ट नोट है और अगर आपको कोई बुक चाहिए तो आप भी उसमें कमेंट कर सकते हैं, तो आपको मैं वो बुक जो है अवेलेबल कराऊँगा, ठीक है। तो आप लोग उसे सब्सक्राइब कर लीजिए, ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। खैर आ, आगे बढ़ते हैं। हमारा जो आज का topic है वो है regulation of enzyme. काफ़ी इंपॉर्टेंट topic है, रेगुलेशन, regulation of enzyme, या इसे आप enzyme regulation भी बोलते हैं। इसमें कुछ की पॉइंट्स आते हैं, हम सबसे पहले उनके बारे में वन बाय वन डिस्कस करेंगे, ठीक है। पहला जो पॉइंट है वो है alloesteric regulation, ठीक है, जो हमने कल छोड़ दिया था, alloesteric regulation. अब देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट topic है ये और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी, ठीक है। तो अच्छा, alloesteric regulation में क्या होता है, देखिए सिंपल सी बात है। पहले सबसे पहले हम ये पढ़ेंगे कि भैया ये alloesteric regulation होता क्या है, ठीक है, क्योंकि जब तक हम ये नहीं पढ़ेंगे तब तक हमें समझ नहीं आएगा alloesteric regulation क्या होता है। देखिए कुछ ऐसे एंजाइम्स होते हैं, ठीक है। alloesteric regulation से पहले हमको एक टर्म समझना पड़ेगा, वो है एलोस्टेरिक साइट, ठीक है। वो उस टर्म का नाम है एलोस्टेरिक साइट। ये हमारा एंजाइम है, ये एंजाइम का, अरे ये तो एप्पल जैसा हो गया, ये एंजाइम का, एंजाइम की एक्टिव साइट है। एक्टिव साइट के अलावा जो और भी बहुत सारे, बहुत सारी साइट्स होती हैं इसमें छोटे-छोटे, तो इन साइट को हम बोलते हैं एलोस्टेरिक साइट, ठीक है। इनको जो है हम क्या बोलते हैं, एलोस्टेरिक साइट बोलते हैं, एज सिंपल एज that, ठीक है। अब ये alloesteric regulation क्या होता है, देखिए alloesteric regulation जो है उसके लिए मतलब जो एंजाइम के रेगुलेशन को मेंटेन करता है वाया एलोस्टेरिक इफेक्टर। अब देखिए मैंने क्या बोला, अगेन मैं दोबारा बता रहा हूँ, alloesteric regulation में क्या होता है, आपको सबसे पहले अगेन मैं एक बार पूरा जो है रिवाइज करता हूँ क्विक। हमने अभी तक पढ़ा alloesteric regulation क्या होता है, उससे पहले हमने पढ़ा एलोस्टेरिक साइट क्या होती है। साइट क्या होती है, अदर देन एक्टिव वो क्या बोलते हैं, एक्टिव साइट। जो भी एंजाइम में, किसी एंजाइम में कोई साइट होती है अदर देन एक्टिव साइट, तो उसे allosteric regulation, allosteric site कहते हैं। अब ये रेगुलेशन कैसे होता है, जो एलोस्टेरिक साइट है उसमें क्या होते हैं, कुछ एलोस्टेरिक इफेक्टर होते हैं, ठीक है। वो एलोस्टेरिक इफेक्टर जो है एलोस्टेरिक साइट के साथ बाइंड करते हैं और एंजाइम की एक्टिविटी को घटाते या बढ़ाते हैं। मतलब मैंने क्या बोला, एलोस्टेरिक इफेक्टर होते हैं, ठीक है। मान लो ये है आपका एक एलोस्टेरिक इफेक्टर, ठीक है। ये एलोस्टेरिक इफेक्टर क्या करेगा, बाइंड करेगा किसके साथ, एलोस्टेरिक साइट के साथ, ठीक है। तो मान लो ये आपका एक एंजाइम है, ये एंजाइम की एक्टिव साइट है और बाकी ये जो एंजाइम का है, ये जो ये साइट जो है ये इसकी एलोस्टेरिक साइट है। तो ये जो इफेक्टर है ये क्या है, इफेक्टर है। इफेक्टर कौन सा इफेक्टर, एलोस्टेरिक इफेक्टर। ये क्या करेगा, इन साइट में बाइंड होगा और बाइंड होके जो है अपना एक्शन शो करेगा, अपना रेगुलेशन, एंजाइम एक्टिविटी। ये क्या है आपकी, आपका एंजाइम है और ये हो जाएगी एक्टिविटी, एंजाइमेटिक एक्टिविटी या एंजाइम एक्टिविटी। आपको ये चीज क्लियर हुई। अब इसमें भी दो चीजें होती हैं। जब जो है आपका, अभी ध्यान से समझना, जब एलोस्टेरिक इफेक्टर जो है, जब पॉजिटिव एलोस्टेरिक इफेक्टर, जो एलोस्टेरिक इफेक्टर होते हैं ना, ये दो टाइप के होते हैं। जो एलोस्टेरिक इफेक्टर होते हैं ये दो टाइप के होते हैं, एक होता है पॉजिटिव, एक होता है नेगेटिव। जब ये पॉजिटिव जो एलोस्टेरिक इफेक्टर है ये अगर इस क्या बोलते हैं एंजाइम के साथ बाइंड होगा, ठीक है, एलोस्टेरिक एंजाइम के साथ या एलोस्टेरिक साइट के साथ बाइंड होगा, तो वो जो एंजाइमेटिक एक्टिविटी वो इंक्रीज होगी। अगर ये जो है इसके साथ बाइंड हुआ, इसको या हम इस तरह से भी बना सकते हैं, ये इफेक्टर तो हमने लिखा था, ये बाइंड भी हमने लिखा है, इसको हम लिखते हैं, अगर ये पॉजिटिव तरीके से बाइंड हुआ तो इसकी एक्टिविटी इंक्रीज होगी, इंक्रीज होगी। और अगर ये ही जो एंजाइम है ये नेगेटिव तरीके से बाइंड हुआ, इसी के साथ नेगेटिव तरीके से बाइंड हुआ, नेगेटिवली बाइंड हुआ, तो डिक्रीज एंजाइम एक्टिविटी। आप पता है क्या होता है कि अगर हम ना ऐसे डायग्रामेटिकली पढ़ें तो वो हमें ज़्यादा इजी लगता है। अभी तक हमने जो भी पढ़ा उसको मैं एक बार क्विक रिवाइज कर रहा हूँ। हम पढ़ रहे हैं allosteric regulation. Allosteric regulation में हमने क्या पढ़ा, एलोस्टेरिक साइट क्या होती है, अदर देन एक्टिव साइट जो भी होती है उसे एलोस्टेरिक साइट कहते हैं, ठीक है। जैसे ये एंजाइम है आपका, इस एंजाइम के ये एक्टिव साइट है आपकी, इसका नाम है एक्टिव साइट, ठीक है, और अदर देन जो भी ये बाकी हैं ये सब एलोस्टेरिक साइट है आपकी, ठीक है। जब इस एलोस्टेरिक साइट में जो है इफेक्टर, एलोस्टेरिक इफेक्टर जो है जाके बाइंड होता है, ठीक है, अगर वो पॉजिटिवली बाइंड होगा तो एक्टिविटी बढ़ेगी एंजाइम की, और नेगेटिवली बाइंड होगा तो एक्टिविटी घटेगी। इतना सिंपल सा है आपका एंजाइमेटिक, ये सॉरी alloesteric regulation, ठीक है। अब अगर हम बात करें एलोस्टेरिक एंजाइम के बारे में, ठीक है, तो एलोस्टेरिक एंजाइम की दो क्लासेस होती हैं। हम अब पढ़ रहे हैं, बहुत इजी है, हम पढ़ रहे हैं क्लासेस ऑफ एलोस्टेरिक एंजाइम। ये इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा, बहुत इजी है लेकिन क्लासेस ऑफ एलोस्टेरिक एंजाइम, ठीक है, दो तरह की, दो टाइप की क्लासेस होती हैं इसकी। एक होती है के क्लास, दूसरी होती है वी क्लास। अब देखिए कैसे नाम है अजीब से, ऐसे कौन से क्लास है भाई, हमने तो क्लास वन, क्लास टू, क्लास थ्री पढ़ी थी, ठीक है। ये होती है के क्लास और वी क्लास। अब ये क्या होती है, के क्लास में जो एलोस्टेरिक इफेक्टर है आपका, वो इस के एम की वैल्यू को चेंज कर सकता है, change, change K M value only, only की स्पेलिंग भी गलत है, ठीक है। चेंज, ये सिर्फ के एम वैल्यू, के एम की वैल्यू को चेंज कर सकता है, वी मैक्स की वैल्यू को ये चेंज नहीं कर सकता। और वी क्लास जस्ट अपोजिट है, ये वी मैक्स को जो है चेंज कर सकता है, के एम की वैल्यू को चेंज नहीं कर सकता। मतलब के क्लास में क्या होगा, के एम की वैल्यू चेंज होगी और वी क्लास में वी मैक्स की वैल्यू चेंज होगी। ये चेंज कौन करेगी, कौन करेगी इस, कौन करेगा इस वैल्यू को change, allosteric effector, allosteric enzyme के साथ बाइंड करके, ठीक है। तो ये है आपका। हम अभी देखो प्रैक्टिकली, हम क्योंकि हम बायोकेमिस्ट्री पढ़ रहे हैं, Pharmacy में बायोकेमिस्ट्री, इसलिए हम प्रैक्टिकल एस्पेक्ट इसका नहीं टच कर रहे हैं, हम सिर्फ इसकी थ्योरेटिकल चीज़ें पढ़ रहे हैं क्योंकि हमको वही पढ़ना है। तो इतना सा था आपका एलोस्टेरिक एंजाइम, मतलब alloesteric regulation. अब हम दूसरा जो topic है हमारा, ठीक है, दूसरा topic है एक्टिवेशन ऑफ लेटेंट एंजाइम, ठीक है, एक्टिवेशन ऑफ लेटेंट एंजाइम। अब ये बहुत इजी इजी से कंसेप्ट है। इसमें क्या है देखिए, बेसिकली जो लेटेंट एंजाइम्स होते हैं वो ज़्यादातर जो है इनएक्टिव फॉर्म में रहते हैं, ठीक है। जो लेटेंट एंजाइम होते हैं आपके, ये जानना, जान लेना बहुत ज़रूरी है। ये क्या है आपके इनएक्टिव रहते हैं मतलब ज़्यादातर, ठीक है। <clears throat> या तो ये एंजाइम कुछ, इनमें से कुछ एंजाइम जो है वो as a pro enzyme synthesize हो जाते हैं, या एज अ जाइनोजीन्स जो है सिंथेसाइज हो जाते हैं। तो प्रो एंजाइम क्या होते हैं ये हम आगे पढ़ेंगे, आगे वाले टॉपिक में हम पढ़ेंगे, ठीक है। और आगे चल के फिर ये इरिवर्सिबल कोवेलेंट एक्टिवेशन करते हैं। कैसे करते हैं? जो आपके वो है पेप्टाइड बॉन्ड है उनको ब्रेक करते हैं। अब मुझे लग रहा है आप कंफ्यूज हो गए, मैं आपको बताता हूँ। देखिए activation of latent enzyme, latent enzyme क्या होते हैं? ये ज़्यादातर इनएक्टिव होते हैं। ये क्या करते हैं? ब्रेक डाउन करते हैं। किसमें? Break down in peptide bond, ठीक है, पेप्टाइड बॉन्ड में ब्रेक डाउन करते हैं, जिससे irreversible A plus B is equals to C वाला, ठीक है, नॉट ऐसा, ऐसा नहीं, ये ये रिवर्सिबल हो जाएगा, सिर्फ ए और बी सी में चेंज हो गया तो C can not be change into in A and B, ठीक है। तो इरिवर्सिबल कोवेलेंट एक्टिवेशन ये करते हैं by breakdown of peptide bond. इतना सिंपल सा है। जो लेटेंट एंजाइम है वो क्या करते हैं, इनएक्टिव फॉर्म में रहते हैं और पेप्टाइड बॉन्ड को ब्रेक डाउन करते हैं, जिससे कोवेलेंट बॉन्डिंग हो जाती है, ठीक है। और वो कोवेलेंट बॉन्डिंग कैसी होती है, बताओ बताओ भाई कैसी होती है? इनएक्टिव, सॉरी इरिवर्सिबल, ठीक है। वो कोवेलेंट बॉन्डिंग कैसी होती है? इरिवर्सिबल। तीसरा है, अब बहुत इंपॉर्टेंट है, कंपार्टमेंटेशन। थर्ड वाला है कंपार्टमेंटेशन। अब देखिए थोड़े आपको अजीब से लग रहे हैं। देखिए कंपार्टमेंटेशन क्या होता है, आप आपको पता है जो रेलगाड़ी है आपकी, इसमें भी अलग अलग कंपार्टमेंट होते हैं, ठीक है। तो कंपार्टमेंटेशन क्या है, अलग अलग कंपार्टमेंट का अलग अलग वर्क होता है हमारी बॉडी के अंदर, ठीक है। कुछ ऐसे एंजाइम्स होते हैं हमारी बॉडी के अंदर जो सिंथेसाइज भी हो जाते हैं और डिग्रेड भी हो जाते हैं, ठीक है। ये कंपार्टमेंटेशन की बात चल रही है यहाँ पर। कुछ ऐसे एंजाइम होते हैं जो सिंथेसाइज भी हो जाते हैं और डिग्रेड भी हो जाते हैं। अच्छा, जैसे मैं अगर एग्जांपल की बात करूं तो फैटी एसिड जो सिंथेसिस है आपकी, ठीक है, मैं सिर्फ फैटी एसिड की बात कर रहा हूँ, जो फैटी एसिड की सिंथेसिस है आपकी वो कहाँ होती है, मैंने आपको पहले बताया था साइटोसोल में। लेकिन फैटी एसिड, अब चीज़ वही है, देखिए फैटी एसिड का oxidation, oxidation of fatty acid, जल्दी बताओ कहाँ होती है, माइटोकॉन्ड्रिया में, ठीक है। ये तो आपको पता ही है, माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। सेम चीज है, सेम क्या है, फैटी एसिड है, लेकिन क्या हो रहा है, अलग अलग जगह रिएक्शन हो रही है, ठीक है। मतलब अलग अलग जगह जो है आपका, एक जगह सिंथेसाइज सिंथेसिस हो रही है, एक जगह ऑक्सीडेशन हो रही है। ये सब क्या है, कंपार्टमेंटेशन के अंदर ही आता है। ये अलग अलग कंपार्टमेंट है, जैसे साइटोसोल एक कंपार्टमेंट है, माइटोकॉन्ड्रिया एक कंपार्टमेंट है। कहने का मतलब क्या है कि हमारी बॉडी को फैटी एसिड की अगर नीड होगी तो साइटोसोल जो कंपार्टमेंट है वो क्या करेगा, सिंथेसिस कर देगा फैटी एसिड की। ये मान लो फैटी एसिड है तो फैटी एसिड की सिंथेसिस कर दी। अब बॉडी को ज़रूरत नहीं है तो माइटोकॉन्ड्रिया क्या करेगा, इसका ऑक्सीडेशन कर देगा, इसको ख़त्म कर देगा, ठीक है। तो ये है आपका, इसे ही हम कलेक्टिवली बोल देते हैं कंपार्टमेंटेशन, ठीक है। उसके बाद है आपका, ये हमने कौन सा टॉपिक पढ़ा, तीसरा पढ़ लिया है। अब चौथा टॉपिक है आपका कंट्रोल ऑफ एंजाइम सिंथेसिस, ठीक है, कि भाई एंजाइम की जो सिंथेसिस होती है वो कैसे कंट्रोल होती है। कुछ तो हमारी बॉडी में फंक्शन होगा, क्योंकि एंजाइम का ज़्यादातर रोल हमारी बॉडी में एंजाइम का ही है, और एंजाइम्स क्या है, प्रोटीन इन नेचर होते हैं, तो प्रोटीन जो है बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारी बॉडी का, ठीक है। तो चौथा हम पढ़ रहे हैं control of enzyme synthesis, control of enzyme, अब देखिए सिंथेसिस, ठीक है। अब इसमें बहुत ध्यान, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखिए हमारी बॉडी में दो तरीके के एंजाइम होते हैं। एक एंजाइम होते हैं <clears throat> कॉन्स्टिट्यूटिव एंजाइम, दूसरे होते हैं एडेप्टिव एंजाइम। पहले क्या नाम बोले मैंने, कौन सी, कॉन्स्टिट्यूटिव, कॉन्स्टिट्यूटिव, और दूसरे होते हैं एडेप्टिव। जो ये कॉन्स्टिट्यूटिव एंजाइम होते हैं ना, ये हमारी बॉडी में एक स्पेसिफिक अमाउंट में होते हैं, चेंज नहीं हो सकते, ये कंट्रोल नहीं हो सकते, ये कांस्टेंट रहते हैं। कॉन्स्टिट्यूटिव है ना, तो ये क्या रहते हैं, कांस्टेंट रहते हैं, इट रिमेन्स कांस्टेंट। लेकिन जो एडेप्टिव हैं, अब नाम से ही पता लग रहा है, एडेप्टिव क्या है, या तो इनकी कंसंट्रेशन जो है, कंसंट्रेशन इंक्रीज होगी, कंसंट्रेशन डिक्रीज होगी, depend on the body need, body की नीड के हिसाब से जो है इसकी जो एक्टिविटी है, इसकी जो कंसंट्रेशन है, किसकी कंसंट्रेशन, एंजाइम की कंसंट्रेशन, ठीक है। ये एंजाइम के टाइप में बता रहा हूँ आपको, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूटिव और एडेप्टिव, ठीक है। अब ये हम बात कर रहे हैं अमाउंट के रिस्पेक्ट में, ठीक है, कंसंट्रेशन के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो एक होती है आपकी कॉन्स्टिट्यूटिव और दूसरी होती है एडेप्टिव। जो कॉन्स्टिट्यूटिव होती है आपकी वो कांस्टेंट रहती है, तभी तो उसका नाम कॉन्स्टिट्यूटिव है। और जो एडेप्टिव है उसकी कंसंट्रेशन या तो बढ़ती है या कम होती है। मान लो कोई स्पेसिफिक एंजाइम है, ऑक्सीडोरिडक्टेज एंजाइम है मान लो, अब उसकी बॉडी में ज़रूरत नहीं है तो उसकी कंसंट्रेशन खुद ही कम हो जाती है, और अगर ज़रूरत है तो वो खुद ही बढ़ जाती है, ठीक है। तो ये है आपका कंट्रोल ऑफ एंजाइमेटिक या एंजाइम सिंथेसिस। अब इसमें भी जैसे <clears throat> दो चीज़ें होती है, अगर सिंथेसिस हो रही है, ठीक है, अगर कॉन्सेंट्रे अगर इसका कंसंट्रेशन कम है, ठीक है, तो फिर इसकी सिंथेसिस हो जाएगी एंजाइम की। तो जो ये एंजाइम की सिंथेसिस होगी इसको हम बोलते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इंडक्शन। इसको हम बोलते हैं इंडक्शन, और कंसंट्रेशन बढ़ रही है तो उसकी कंसंट्रेशन कम हो गई, डिक्रीज होगी, उसे हम बोलते हैं रिप्रेशन, ठीक है, रिप्रेशन। तो ये होगी इंडक्शन और रिप्रेशन, ठीक है, दो चीज़ें हैं। कंसंट्रेशन बढ़ रही है तो कम, मतलब अगर आप इसको कंसंट्रेशन से ना भी देखो, अगर कंसंट्रेशन वाले कंसेप्ट को छोड़ दो तो भी जो है, अगर सिंथेसिस, इसको आप, अगर आप यहाँ पर कंफ्यूज हो रहे हो, आपको ये समझ में आ गया ना, ठीक है, ये एंजाइम वाला ये खत्म हो गया। अब हम पढ़ेंगे इंडक्शन और रिप्रेशन, रिप्रेशन, ठीक है। इंडक्शन क्या होता है, अगर सिंथेसिस, सिंथेसिस बढ़ रही है किसकी, ऑफ एंजाइम, तो इसको हम बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे, मैंने क्या बोलता है, इंडक्शन, ठीक है। और अगर डिक्रीज हो रही है सिंथेसिस किसकी, एंजाइम की, इसको हम बोलेंगे रिप्रेशन, ठीक है, रिप्रेशन, S S I O N, ठीक है, सिंपल सा है। उसके बाद है आपका पांचवा है एंजाइम डिग्रेडेशन। ये लिखने की भी जरूरत नहीं है, ये सिंपल ये, ये थ्योरी बोलती है कि भाई जो एंजाइम है वो कोई इमॉर्टल नहीं है, कोई अमर नहीं है, ऐसा नहीं कि उन्हें मारा नहीं जा सकता, ठीक है भाई। <clears throat> एंजाइम की भी तो एक लाइफ साइकिल होती है, हमारी बॉडी में आरबीसी की तक लाइफ साइकिल होती है, हमारे ऑर्गन्स की तक एक लाइफ, लाइफ साइकिल होती है, एक लाइफ स्पैन होता है, ठीक है। जब एंजाइम का वो लाइफ स्पैन खत्म हो जाता है, वो खुद ही एंजाइम पूरी तरह से डिग्रेड हो जाते हैं, नए एंजाइम्स बनते हैं, ये इसमें सिर्फ इतना है, ठीक है, एंजाइम डिग्रेडेशन से कहते हैं। और लास्ट जो टॉपिक है आपका वो है आइसो एंजाइम्स। आइसो एंजाइम्स क्या होते हैं वो हम आगे आने वाले टॉपिक में पढ़ेंगे, क्योंकि आगे आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे, क्योंकि ये विस्तार से डीपली जो है इसको टच किया गया है, ठीक है। तो आज हमने कुछ पॉइंट पढ़े हैं और एक लास्ट वाला पॉइंट हम आगे आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे, क्योंकि उसका सेपरेट टॉपिक जो है आपके सिलेबस में दिया हुआ है। आई होप आपको आज का लेक्चर क्लियर हुआ होगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कीजिएगा, टेलीग्राम ग्रुप को भी आप ज्वाइन कीजिएगा। आपने मुझे इतना वक्त दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.